दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित एक बहुत ही खूबसूरत जिला दक्षिण बस्तर यानी कि DANTEWADA जिले के बारे में। तो मेरे दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना ताकि आप इस खूबसूरत जिले की कई ऐसी महत्वपूर्ण बातें हैं जिसे आप आसानी से जान सकेंगे। तो चलिए दोस्तों, देर न करते हुए फिर चलते हैं DANTEWADA की शानदार सफर पे। DANTEWADA छत्तीसगढ़ राज्य के बस्तर संभाग में स्थित एक महत्वपूर्ण ऐतिहासिक जिला है, जो अपने आस्था से भरा मां DANTeshwari मंदिर और एशिया का सबसे बड़ा BAILADIla माइंस के लिए पूरे भारत में जाना जाता है। वहीं DANTEWADA जिले को 25 मई सन 1998 में बस्तर जिले से विभाजित कर एक नया जिला बनाया गया था, जिसे 240 गांव, 143 ग्राम पंचायत, 4 ब्लॉक और 5 तहसीलों में बांटा गया है। वहीं तहसीलों में गीदम तहसील, कटे कल्याण तहसील, कुआंकोंडा तहसील, DANTEWADA तहसील और बड़े BACHELI तहसील शामिल है। इसके अलावा DANTEWADA जिला सुकमा, बस्तर और बीजापुर जिले से घिरा हुआ है और यहीं से ही छत्तीसगढ़ के प्रमुख नदियों में से एक इंद्रावती नदी होकर गुजरती है। वहीं DANTEWADA जिले में आदिवासी, छत्तीसगढ़ी, तेलुगु, मराठी और ओडिया संस्कृति का एक अनूठा मिश्रण देखने को मिलता है और यहाँ के आदिवासी DANTEWADA जिले की मुख्य पहचान भी है, जहाँ पर माड़िया, मुड़िया, भतरा, परजा, हल्बा, धुरवा, पार्थी और दोरला जनजाति के लोग निवास करते हैं। इसके अलावा छत्तीसगढ़ राज्य में DANTEWADA जिले को नक्सलियों का गढ़ भी माना जाता है, जहां पर कुछ वर्ष पहले नक्सलियों और माओवादियों ने लगभग 350 से भी ज़्यादा भारतीय जवान, पुलिसकर्मी और स्थानीय लोगों को मार डाला था, जिसके कारण ही DANTEWADA जिले को रेड कॉरिडोर के अंतर्गत रखा गया है। लेकिन क्या आप जानते हैं दोस्तों कि नक्सली आखिर नक्सलाइट कैसे बने? अगर आप नक्सलाइट के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो मैं आपको सजेस्ट करता हूं कि आप KUKUFM पर जाकर इंडिया अनकवर्ड ऑडियो बुक जरूर सुनें। इसके साथ ही KUKUFM पर 4000 से भी ज़्यादा बेहतरीन बेहतरीन ऑडियो बुक्स अवेलेबल है और मेड इन इंडिया ऐप होने के कारण लगभग सारे कंटेंट रीजनल भाषा में अवेलेबल है। अगर आप जल्दी करेंगे और मेरा Coupon code PRISHA50 use करेंगे तो आपको KUKUFM की 1 ईयर सब्सक्रिप्शन पर इंस्टेंटली 50% डिस्काउंट मिल जाएगा, यानी कि आपको 399 का ईयरली KUKUFM subscription सिर्फ 199 रुपये में ही मिल जाएगा। लेकिन ये ऑफर केवल पहले 250 यूजर्स के लिए ही वैलिड है। तो अभी जाकर KUKUFM download करें, link is in the description. इसके अलावा बस्तर संभाग का DANTEWADA जिला छत्तीसगढ़ राज्य के सबसे खूबसूरत जिलों में गिना जाता है, जहां की धार्मिक और प्राकृतिक सुंदरता मन को मोह लेता है।
वहीं DANTEWADA जिले को आदिवासियों का आशियाना भी कहा जाता है, क्योंकि जिले की कुल आबादी में 70% से भी अधिक के निवासी आदिवासी है। वहीं DANTEWADA जिले में ही छत्तीसगढ़ राज्य का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग स्थित है, जिसे NH 163A के नाम से जाना जाता है, जिसकी कुल लंबाई मात्र 12 किलोमीटर ही है। इतना ही नहीं दोस्तों, DANTEWADA जिले में ही छत्तीसगढ़ राज्य की दूसरी सबसे ऊंची चोटी नंदीराज पर्वत स्थित है, जिसकी कुल ऊंचाई लगभग 1200 मीटर है। इसके अलावा बस्तर संभाग का सबसे बड़ा पुरातात्विक स्थल BARSUR है, जो DANTEWADA जिले की सबसे प्रसिद्ध स्थान भी है। वहीं DANTEWADA जिले को छत्तीसगढ़ राज्य में तीसरा सबसे छोटा जिला भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ की कुल आबादी मात्र 3 लाख है। और तो और दोस्तों, DANTEWADA जिले में स्थित BARSUR को तालाबों और मंदिरों का नगर कहा जाता है, जहां आपको कई तालाब और मंदिर देखने को मिल जाएगा। वहीं DANTEWADA जिले की औद्योगिक विकास केंद्र ग्राम तेकनार है। इतना ही नहीं दोस्तों, छत्तीसगढ़ राज्य में सबसे गरीब जिला DANTEWADA जिला को ही कहा जाता है, लेकिन इसमें कितना सच्चाई है ये वहाँ के लोग ही बता सकते हैं। इसके अलावा बस्तर का टाइगर कहे जाने वाला शहीद महेंद्र कर्मा DANTEWADA जिले के ही रहने वाले थे। छत्तीसगढ़ राज्य में सबसे ज़्यादा टीन और लौह की उत्पादन DANTEWADA जिले में ही किया जाता है। इतना ही नहीं दोस्तों, DANTEWADA जिले को रामायण काल में दंडकर्णीय के नाम से जाना जाता था, किंतु आज इसका नाम यहाँ पर विराजित मां दंतेश्वरी के नाम से DANTEWADA पड़ा, जो यहाँ की आराध्य देवी भी है। छत्तीसगढ़ राज्य में सबसे शुद्ध लोहा DANTEWADA जिले की BAILADILA में ही पाया जाता है, जो एशिया का सबसे बड़ा लौह खान भी है। और वहीं DANTEWADA जिले को ही विश्व का सबसे ज़्यादा लोहा उत्पादन करने वाला जिला भी कहा जाता है। इसके अलावा छत्तीसगढ़ राज्य का प्रथम आजीविका महाविद्यालय DANTEWADA जिले में ही खोला गया था, जो अब छत्तीसगढ़ के अन्य जिलों में भी खोला जा चुका है। वहीं DANTEWADA जिले की प्रशासनिक मुख्यालय DANTEWADA शहर में स्थित है। DANTEWADA जिले की क्षेत्रफल की बात करें तो तकरीबन ये जिला 3410 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में फैला हुआ है, जहाँ की वर्तमान समय में जनसंख्या 3,05,000 के करीब है। DANTEWADA जिले की कुल आबादी में प्रति 1000 पुरुषों पर 1023 महिलाएं हैं और यहाँ की प्रत्येक आबादी 88 प्रति वर्ग किलोमीटर पर रहती है। DANTEWADA जिले की 25% आबादी शहरों में निवास करती है और 75% आबादी गांव में रहकर अपनी जीवन यापन करती है। DANTEWADA जिले की अर्थव्यवस्था मुख्य रूप से खेती किसानी और उद्योगों एवं खनिजों पर आधारित है। वहीं DANTEWADA शहर छत्तीसगढ़ राज्य की राजधानी नया रायपुर से लगभग 355 किलोमीटर की दूरी पर है और संभाग मुख्यालय JAGDALPUR से लगभग 84 किलोमीटर की दूरी पर है। DANTEWADA जिले में चलने वाली गाड़ियों की वाहन कोड CG 18 है। वही DANTEWADA जिले से 6 प्रमुख नदियां बहती है: इंद्रावती नदी, डंकनी नदी, संखनी नदी, सबरी नदी, नारंगी नदी और तालपेरू नदी। इसके अलावा DANTEWADA जिला शिक्षा के दृष्टि से आज के समय में काफ़ी पिछड़ा हुआ है, जहाँ की कुल साक्षरता दर मात्र 43% ही है। और यहाँ की शिक्षा संस्थानों को देखें तो कृषि महाविद्यालय, NMDC polytechnic college, government Danteshwari PG college, सरकार अरविंद कॉलेज, आजीविका महाविद्यालय एवं महेंद्र कर्मा महिला PG college जैसे कई और अन्य शिक्षा संस्थान DANTEWADA जिले में स्थित है। DANTEWADA जिले में बोले जाने वाली प्रमुख भाषाएं गोंडी, हल्बी, छत्तीसगढ़ी, हिंदी, ओडिया, तेलुगु एवं अन्य हैं। वहीं DANTEWADA जिला रेल मार्ग और सड़क मार्ग से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है, जिसके माध्यम से आप ट्रेन, बस या प्राइवेट गाड़ियों के जरिए DANTEWADA आसानी से पहुंच जाएंगे। वहीं DANTEWADA जिले की पर्यटक स्थलों की बात की जाए तो यहाँ पर कई खूबसूरत प्राचीन पर्यटक स्थलें देखने को मिलता है, जिनमें माँ DANTEshwari मंदिर, BARSUR पुरातात्विक स्थल, ढोलकल गणेश, फुलपाड़ जलप्रपात, बोधघाट सतधारा, सुंदरगढ़ जलप्रपात, समलूर शिव मंदिर, गामावाड़ा, तुलार गुफा, तुमार मंदिर, भैरमगढ़ अभ्यारण्य, BAILADILA, भैरम बाबा मंदिर, BACHEli, मामा भांजा मंदिर, इंद्रावती नेशनल पार्क, बस्तीसा मंदिर एवं DANTEWADA जिला, जो अपने आप में ही एक खूबसूरत स्थान है। तो मेरे दोस्तों, आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताना, और अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और हाँ, KUKUFM download करना ना भूलिएगा, link is in the description.